मुनावर फारुखी की बेहन ने मनारा की खूब तारिफ की है वहीं पर आईशा खान को टोटली इगनोर भी कर दिया है आखेकार अगर आप भी घर के अंदर जाते और आप भी मुनावर के कोई रिष्टेदार बेहन या भाई या कोई भी आप होते तो डेफिनेटली मुझे पता है कि आप घर के अंदर जाके आईशा खान से गले लगके तो बात नहीं करते नॉर्मल बिहेव तो नहीं करते और करना भी नहीं चाहिए इस वे में तो भाई मैं काफी ज़दा साथ हूं मुनावर की बेहन के कि वो ऐसा बिहेव जो है आईशा के साथ कर भी रही है क्योंकि मुझे काफी ज़दा खुशी मिल रही है सब जो है लिविंग एरिया में बैठे हुए है धेर सारी बाते जो है मुनावर की बहन कर रही है वहीं पर बाजो में मनारा को बिठा लिया है मनारा के सामने मुनावर बैठे हैं अंकिता बैठे हैं तो देर सारी बाते जो है कर रही है यह वह ऐसा वैसा तो मनारा बोरे देखा देखा तो कुछ इन से लेटेड जो है कुछ बाते कर रही होगी उसकी बहन जो है जो कि इशारों से यही लग रहा है कि मुनावर को बता रह तो आईशा जाके फटावर रेडी होके फिर वापस आती है लिविंग एरिया में वहाँ पर बड़े सोफे पर सब लोग बैठे रहते हैं आपर बाजू में आके सामने पहले खड़ी होती है फिर बाजू में छोटा स्टूल लेके वहाँ पर बाजू में बैठ जाती है तो मुनावर की बहन totally जो है आईशा खान को इगनोर कर देती है totally बिलकुल भी उससे बात नहीं कर रही even सब लोगों को बात कर रही है smile pass कर रही है react कर रही है किसी की भी बात पर पर आईशा खान को ना तो बात कर रही है ना तो उसकी किसी भी बात पर response दे रही है ना smile ना उसकी तरफ देख रही है बहुत ignore जो है feel हो रहा आईशा को जहां पर आईशा जो है वहाँ से निकल पड़ी और वैसे भी अगर मैं भी होती न तो पता नहीं कि मैं ये करती या नहीं करती पर मैं हाँ ये चीज़ है कि जो किया है ना मुनावर की बहन ने वो बहुत सही किया है इसी के साथ मैं लेती हूं जासत नमस्षका